केंद्रीय मंत्रिमंडल ने आज गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस जीईएम पर सहकारी संस्थाओं से खरीद के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। सूचना और प्रसारण मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर ने नई दिल्ली में बताया कि केंद्र सरकार के इस कदम से सहकारी संस्थाओं को मुफ्त और पारदर्शी प्रक्रिया से उचित कीमत हासिल करने में आसानी होगी। उन्होंने कहा कि इससे आठ लाख चौवन हजार से अधिक सहकारी संस्थाओं और इनके 27 करोड़ से अधिक सदस्यों को लाभ होगा।
आज कैबिनेट ने निर्णय लिया है कि सहकारिता में पारदर्शिता लाने के लिए और सहकारिता क्षेत्र को भी इसका लाभ दिलाने के लिए हमारे सहकारी संस्थानों की विश्वसनीयता और बढ़े, जिस तरह से उनका देश भर में कामकाज भी है उसको मजबूती भी मिलेगी और जेम विक्रेता जो हैं को भी एक बड़ा बायर समूह मिल पाएगा। आज अगर आप देश भर का आंकड़ा देखें तो जो पंजीकृत सहकारी सभाएँ हैं, जो समितियाँ हैं, ये लगभग आठ लाख चौवन हजार पंजीकृत सहकारी समितियाँ हैं और उनके लगभग 27 करोड़ सदस्य हैं। तो इस एक निर्णय से जहाँ आठ लाख चौवन हजार कोऑपरेटिव्स को लाभ मिलेगा, वहीं पर 27 करोड़ से ज्यादा उनके सदस्यों को जेम पोर्टल से खरीद का लाभ मिल पाएगा। और ये जो लाखों लोग यहाँ पर व्यापार करने के लिए जुड़े हैं, जो अभी एमएसएमई के रूप में, सेल्फ हेल्प ग्रुप के रूप में, वुमेन के रूप में, आर्टिजन्स के रूप में, इनको भी बड़ी तादाद में अपना सामान बेचने के लिए एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म मिल पाएगा।
केंद्रीय मंत्री ने यह भी कहा कि जीएम पोर्टल खुलने से स्व सहायता समूह, सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्योगों तथा छोटे कारोबारियों को लाभ हुआ है।